Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. तो आज हम बात करेंगे 26 जून के Current Affairs के बारे में, daily current affairs June month का। तो ये 26 तारीख है आज। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Daily Current Affairs 26 June. Current affairs जो हर एग्ज़ाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। आपके किसी भी अपकमिंग एग्ज़ाम्स, एसएससी, बैंकिंग, जो भी स्टेट्स के एग्ज़ाम है उन सभी में काम आएंगे ये। तो स्टार्ट करते हैं 26 जून का Current Affairs. फर्स्ट क्वेश्चन है, recently ministry of education constituted how many member committee to reform NTA and exam process. तो ये जो शिक्षा मंत्रालय है एक नई समिति का गठन किया है एनटीए को, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के लिए, और जो परीक्षाएं होती हैं उनके लिए। तो कितने सदस्यों की ये समिति है, कितने मेंबर्स इसमें कमेटी में हैं? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, सात, सेवन मेंबर्स। तो अभी हाल ही में जो नीट पेपर लीक हुआ और उस पर जो कार्रवाई हो रही है, तो एनटीए पे सवाल आया है। तो एनटीए क्या है? एक autonomous agency NTA, national testing agency, ठीक है। तो अभी जो अपकमिंग एग्जाम प्रोसेस का ये करने के लिए, सुचारू ढंग से तैयार करने के लिए और उसको रिफॉर्म करने के लिए एक सात सदस्यों की समिति बनाई गई, कमेटी बनाई गई है। तो कमेटी के जो हेड है वो है डॉक्टर के राधाकृष्णन। ये फॉर्मर इसरो के चेयरमैन रह चुके हैं और आईआईटी कानपुर बोर्ड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स रह चुके हैं। इनके अलावा और भी छः मेंबर्स हैं, जिसमें से एक और इम्पॉर्टेंट नाम है रणदीप गुलेरिया, जो कि पूर्व में एम्स के डायरेक्टर रह चुके हैं, रणदीप गुलेरिया। और भी अलग अलग एमिरेटस फेलो हैं, कुछ आईआईटी से, कुछ कुछ यूनिवर्सिटी से, तो वो सब इस कमेटी के सदस्य होंगे, ठीक है। बात करें अगर एनटीए, तो एनटीए ये जो इसकी शुरुआत हुई थी 2017 में, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो बहुत सारे इंपॉर्टेंट एग्जाम्स कंडक्ट कराता है, जैसे NEET UG, JEE main, UGC NET, CSIR NET, CUET, इन सब तरह के एग्जाम्स को कंडक्ट कराता है एनटीए। और अगर हम बात करें मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, तो कौन है अभी शिक्षा मंत्री? तो नए शिक्षा मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान। धर्मेंद्र प्रधान, धर्मेंद्र प्रधान नए शिक्षा मंत्री हैं। इनका जो कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है लोकसभा, तो वो है संबलपुर उड़ीसा। इससे पहले भी कैबिनेट में शिक्षा मंत्री यही थे, धर्मेंद्र प्रधान। इनका जो लोकसभा कंस्टिट्यूएंसी है वो है संबलपुर उड़ीसा। तो इस सवाल का आंसर होगा ऑप्शन ए सात, और इसके हेड कौन है? डॉक्टर के राधाकृष्णन। नेक्स्ट है, who has been appointed as the new secretary of TRAI, telecom regulatory authority of India, TRAI, जो कि टेलीकॉम कंपनी का जो एक ये है बॉडी है, उसके कौन नए सेक्रेटरी बने हैं? तो इसका आंसर होगा option B, Atul Kumar Chaudhary. Atul Kumar Chaudhary TRAI के नए सेक्रेटरी बने हैं। और TRAI के जो चेयरमैन है वो है अनिल कुमार लाहोती, जो कि पूर्व में रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष रह चुके हैं। अनिल कुमार लाहोती ये TRAI, telecom regulatory authority of India, इसके चेयरमैन हैं। और इसके नए सेक्रेटरी बने अतुल कुमार चौधरी। मनोज जैन, इसके प्रीवियस वाले वीडियो में मैंने बताया था, public sector enterprises BEL, Bharat electronics limited के ये नए सीएमडी बने हैं। इंद्रपाल सिंह की तो बात करें, ये भी रिसेंट अपॉइंटमेंट्स है, तो ये सीसीआई के हेड बने, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के हेड बने इंद्रपाल सिंह। प्रवीण कुमार पुरवार की बात करें तो ये बीएसएनएल के सीएमडी हैं, बीएसएनएल के सीएमडी है प्रवीण कुमार पुरवार। तो टीआरएआई इसकी स्थापना कब हुई थी? 1997, उन्नीस सौ संतानवे में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? दिल्ली में। नेक्स्ट है, as per NASSCOM Zinnov startup report, what is the rank of India in deep tech ecosystem? Deep tech ecosystem में भारत की वैश्विक रैंकिंग क्या है? तो इसका आंसर होगा option C, sixth ranking. Bharat है सिक्स्थ रैंकिंग पे। India is home to thirty six hundred startup, तो कुल छत्तीस सौ स्टार्टअप अभी रजिस्टर्ड है इंडिया में डीप टेक स्पेस रिलेटेड, जो कि है advance technology, AI, blockchain, internet internet of things and robotics, इन सभी को, इन सभी कैटेगरी में जो स्टार्टअप्स हैं। और इसी के बेसिस पे नैसकॉम ने deep tech ecosystem globally ranking दिया भारत का, जिसमें भारत की रैंकिंग है सिक्स्थ। अगर हम बात करें नैसकॉम, तो नैसकॉम क्या है? National association and software service company, जो कि एक नॉन गवर्नमेंट ट्रेड एसोसिएशन है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अठासी में, 1988 में इसकी स्थापना हुई थी। चेयरपर्सन कौन है? राजेश नंबियार। राजेश नंबियार इसके चेयरपर्सन हैं नैसकॉम के। नेक्स्ट है, Indian Railway recently made successful trial run on world's highest rail bridge Chenab rail bridge. तो इसका जो अप्रोक्सीमेटेड ऑफिशियल हाइट क्या है इस पुल का, जो रेलवे ब्रिज है वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट रेल ब्रिज है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी 359 मीटर, तीन सौ उनसठ मीटर। ये एफिल टावर से भी ऊंचा है, जिसकी हाइट है एफिल टावर से भी ऊंची है ये हाइट। तो चिनाब रेलवे ब्रिज का अभी जो सक्सेसफुल ट्रायल रन हुआ है अभी हाल ही में इंडियन रेलवे ने इसको किया है। देखते हैं इसका डिटेल, जो 359 मीटर से 1178 feet above the Chenab river Jammu Kashmir में किसको कनेक्ट करता है? World highest railway bridge spanning between the Sangaldan in Ramban district and Reasi, इस दोनों को कनेक्ट करता है। उधमपुर बारामूला रेल नेटवर्क UBRL पे ये लाई करता है। उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक पे ये आता है चिनाब ब्रिज। स्पैन जो है 1315 मीटर, ये जो लंबाई है इसकी दूरी है लगभग मतलब सवा किलोमीटर से थोड़ा ज़्यादा है। तो एक सक्सेसफुल ट्रायल रन हुआ है मेमू ट्रेन का Sangaldan Reasi section of Udhampur Srinagar Baramulla rail link, जो कि है जम्मू कश्मीर में। तो ये रिकॉर्ड है, सबसे हाईएस्ट रेल ब्रिज है दुनिया का चिनाब रेलवे ब्रिज, इसकी हाइट है तीन सौ उनसठ मीटर। तो ये था 26 जून का current affairs, daily current affairs. So thank you very much for watching.